स्वागत है आप सभी लोगों का अपने यूटूब चैनल स्क्रेच माइंड में आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को UPDL8 के 4th समिष्टर के गडित सब्जेक्ट का महा महरातन कराने वाला हूँ दोस्तों जिसमें मैं आप सभी लोगों को गडित सब्जेक्ट के संपूर स्लेबर्स को यूनिट वाइस डिसकस करने वाला हूँ इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को तो जिसमें हमें पढ़ना है करडी, करडी गतरासी, करडी चिन तथा करडी का घातान, तो करडी को हम लोग जनरली किस तरीके से रेपेजेंट करते हैं, दोस्तों इस तरीके से बनाते हैं, जिसको हम लोग भूट भी बोलते हैं, तो इसको हम लोग अगर यहाँ पे दो लगा देते हैं तो square root हो जाता है यहाँ पे तीन निकाल लेते हैं तो क्या हो जाता है घन मूल हो जाता है इसी प्रकार हम लोग पढ़ने वाले हैं तो करडी का चिन्द क्या होता इस तरीके का होता तो आप लोगों को पता है vidéo तो तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं करड़ी संख्याइं आईसी संख्याइं जिनका वर्ग मूल गन मूल चतुर्थ मूल पाँच्वां मूल इसी प्रकारी डा-डा-ट या नुवां मूल जो प्राकृतिक या पर्मिय संख्या नहीं होती है वे सभी संख्याएं क्या कालाती है दोस्तो करडी संख्या कालाती है तो ये भी आपको याद नहीं रखना है आपको बस याद रखना है करडी का नोटेशन कैसा होता यानि किस तरीके से डिनोट करते हैं करडी को ये याद बढ़ उसके बाद मैं आप लोगों को सारे नियम बताने वाला हूँ तो आप लोग नियम को बस दिमाग में इस्टोर करते हुए चलिए तो आप लोगों को गड़िस समझ में आने वाला है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं इस प्रकार से हम लोग प्रदर्शित करते हैं अब हम लोग घातांक के कुछ नियम पढ़ते हैं और करड़ी को अगर घातांक में वदनना हो यानि कि जैसे यह लिखा है N under root X तो अगर हमें इसको घातांक रूप में क्या करना है प्रदर्शित करना तो इसको हम लोग इस प्रकार लिख सकते हैं X की पावर 1 by N तो घातांक के कुछ नियम दिये गए उस नियम को हम लोग देखते हैं सबसे पहला नियम दिया गया है A की पावर M इंटू A की पावर YN है तो क्या होते हैं घाते जो आपस में हैं वो घात क्या हो जाती जुड़ जाते अगर ये क्या है वेस समान है तो यहाँ पर जो पावर लगे हैं ये क्या होते जुड़ जाते यानि क्या हो जाएगा A की पावर M प्लस यन अगर क्या है A की पावर M भागे A की पावर यन है तो क्या होता जो पावर लगे हैं वो क्या हो जाते हैं माइनस हो जाते हैं इसी प्रकार अगला जो नियम है अगर A की पावर M की पावर यन है तो क्या हो जाते हैं यह आपस में जो पावर हैं इनका क्या हो जाता है multiply हो जाता है यानि a की power m into 1 हो जाता है इसी प्रकार अगर हम लोग देखें अगला जो नियम है a into b की power n है तो इसको हम लोग अलग-अलग क्या कर सकते हैं लिख सकते a की power n लिख सकते हैं into b की power n लिख सकते हैं अगला नियम है A upon B की पावर यन तो इसको भी हम लोग अलग-अलग लिख सकते हैं अगर एकजामपल जैसे यहां पर 2 मान लिये 2 की पावर 3 की पावर क्या है तो अगर इस प्रकाल लिखा तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं 2 की पावर 6 तो यह example के रूप में समझ सकते हो, अगर इस नियम को हम लोग example के रूप में समझना चाहें, तो क्या जैसे यहाँ पर दिया है, 2 की power 6 भागे 2 की power 8, तो अगर इसको solve करना हो, तो इसको किस तरीके से solve करेंगे दोस्तो, 2 की power 6 minus 8, इस प्रकार से हम लोग solve करनेंगे, तो यह अगर कहीं पर आप लोगों के a की power 0 दिख जाए, तो इसका मतलब क्या होता है, 1 होता, तो अब हम लोग चलते हैं, second page में दोस्तों, इसको सबसे पहले zoom कर लेते हैं, जिससे आप लोगों को आसानी से दिखे, अब यहाँ पर करडी के नियम दिये गए, अब हम लोग घातां हैं, तो यहाँ पर जो पहला नियम दिया गया है, under root a की power क्या है, n है, तो अगर इसका अगर हम लोग formula देखें, तो यह क्या है, अभी मैं आपको बताया, अगर इस प्रकार का हमें क्या notation मिल रहा है, तो इसको हम लोग किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, x की power 1 upon n, तो इसको किस प्रकार से यहाँ पर है, तो यहाँ पर क्या हो गया, इस तरीके से लिखा गया, दोस्तों पहला नियम अगर हम लोग discuss करें, तो पहला नियम लिखा है, n under root a की power n, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, a की power 1 by n into n, तो यह क्या हो गया, a हो गया, तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया प्रथम नियम, दूसरा है, n into under root a into b, तो इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, दोस्तों अलग अलग लिख सकते है, n under root a, n under root b, अगला नियम देखते हैं, लिखा है, n under root a upon b, तो इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, n under root a upon n under root b, बहुत आसान है दोस्तों बस mind में एक बार सोच लेना और इसका image store कर लेना अपने mind में तो आपको कोई परसानी नहीं होने माला है अब इसके बस इतना याद रखना ये देखो तीन फार्मूले दिये गए या तीन नियम है इन तीनों नियम को आप लोग क्या करना याद रख लेना बाकी आप लोगों को कुछ दिक्कत नहीं होने माला है तो example यहाँ देखो दिया गया example जैसे 243 की power 3 बटे 5 को सरल कीजिए तो आसानी से कर सकते 243 को हम लोग अगर देखें 243 का अगर गुडन खंड करना चाहें तो यह किस से कटेगा 3 से कटेगा 3 8 24 3 1 के 3 फिर इसको काट देतें 3 से दुबारत यह क्या हो जाएगा 3 2 6 3 7 21 फिर 3 से काट देंगे 3 9 27 फिर 3 से कर जाएगा 3 3 9 3 1 के 3 तो यहाँ पर देखें 1 2 3 4 5 यानि कि 3 की power 5 हो गया और कि power 3 बटे 5 है तो अगर इसको solve करें 3 की power 5 पहले से और उसमें power लगा 3 बटे 5 तो 5 5 से कट गया 3 की power 3 आ गया और 3 का power 3 का मतलब क्या होता 27 होता तो इसी तरीके से question आएगे दोस्तों देखो अगर नियम याद है तो हम लोग आसानी से कर ले रहे हैं आगे है गुडन खंड विदी से पूड वर्ग संखाओं के धन वर्ग मूल ग्याद कीजिए और 1849 का धन वर्ग मूल भाग विदी से ग्याद कीजिए अगर आपको नियम याद है दोस्तों इससे related जो भी जम पलाएंगे तो आप लोग आसानी से कर लेंगे इसमें हमें पूछा गया है पूड यहाँ question अगर देखे गुडन खंड विदी से क्या करना है यह जो संख्या दिया गया इसका हमें क्या निकालना धन वर्ग मूल निकालना तो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं धन वर्ग मूल निकालना है तो ये कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा यानि कि यही question है इसी question को solve करना है इस question को हम लोग solve कैसे करेंगे यानि कि हम लोग 576 का सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों गुडन खंड कर लेते हैं तो 576 का अगर गुडन खंड करेंगे तो अगर इसको हम लोग ध्यान से देखें तो सबसे पहले इसको हम लोग किस से काटेंगे दो से काटेंगे तो 2 दूनी 4 एक बच्चा 2 अठे 16 एक बच्चा 2 अठे 16 यानि कि 576 में से 2 का भाग देंगे तो क्या आएगा 288 आएगा फिर 288 दो से कट जाएगा तो फिर भाग देते 2 एक के 2 248 एक 144 आगया अगर हम लोग इसको काटें 2 से फिर से काट देंगे तो यह क्या हो जाएगा 2 सते 14 और 2 दूनी 4 फिर 2 से यह कट जाएगा दोस्तों यह क्या हो जाएगा 36 हो जाएगा 36 भी 2 से कट जाएगा तो यह क्या हो जाएगा 18 हो जाएगा फिर 2 से यह कट जाएगी यह ह जाएगा, नौ हो जाएगा, नौ तीन से कटता है, तीन हो गया, फिर ये तीन से कट जाएगा, तो ये एक आ गया, तो इसका जोड़ा अगर हम लोग बनाएं, इसको हम लोग यहां पर लिख सकते हैं, इसी का मान निकालना पान सो छेटर का, तो पान सो छेटर का हमें क्या नि दो जोड़ा के रूप में लिख रहे हैं देखो एक जोड़ा ये हो गया दोस्तों एक जोड़ा ये हो गया एक जोड़ा ये हो गया यानि कि दो गुड़े दो और फिर क्या है तीन का जोड़ा तीन गुड़े तीन एक जोड़ा ये एक जोड़ा ये एक जोड़ा ये तो ये जोड़ा क्या होता है वर्गमूल में क्या होता है जोड़ा एक एक जोड़ा बाहर निकल जाएगा यानि कि क्या हो जाएगा दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े ती तो ये कितना होगे दो दुनी चार दुनी आट त्रिक चोविस यानि कि 576 का जो धन वर्ग मूल आने वाला हो कितना आएगा चोविस आएगा दोस्तो इस प्रकार गुड़न खंड करते हैं तो आप लोग जानते होंगे गुड़न खंड किस प्रकार से किया जाता है पड़ भी चुके होंगे और मैं आपको बता भी दिया गुड़न खंड किस प्रकार किया जाता है तो गुडन खंड आप लोगों को पहले से भी आता होगा दोस्तों नहीं आता होगा तो मैं आप लोगों को बता दिया है अब हम लोगों को निकालना है वर्गमूल 18-19 का धन वर्गमूल भाग विधी से ग्याद करना है दोस्तों अभी तो हम लोग गुडन खंड विधी से पता किये अब हम लोग क्या करेंगे भाग विधी से क्या करेंगे धन वर्गमूल निकालेंगे गुडन खंड विधी भी आसान होती दोस्तों और भाग विधी भी आसान होता तो आईए भाग विदी से हम लोग निकालने की कोशिस करते हैं तो अठारा सो उन्चास को हम लोग यहाँ पे लिखते हैं दोस्तों अठारा सो उन्चास भाग विदी में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों जोडा बनाते हैं जैसे ये 2 का जोड़ा बन गया ये 2 का जोड़ा तो अब यहां पर हम लोग भाग देंगे 3 यह इन्नाओ इसकproकार 4,4,16 यानि कि अगर हम लोग यहां 4 से भाग दें दोस्तों तो रहाद हो जाएगा अब ये 249 आ गया अब इसको जोड़ देंगे दोस्तों तो ये कितना हो गया 8 हो गया अब इसमें हम लोग भाग देंगे कि ये 249 से इस तरीके से भाग देंगे कि ये कट जाए तो अगर हम लोग देखें यहाँ पर अगर बार ले जाएं हम लोग 3 अगर नौ यहाँ पर देखो तीन ले गए दोस्तों तो यहाँ पर भी तीन लाएंगे तो यह क्या हो गया अब यहाँ यह जो तीन बाल ले गए हैं जो बाल ले जाते हो यहाँ पर भी लिखते हैं अब तीन का गुड़ा हम लोग करते हैं दोस्तों 83 में तो यह क्या हो गया त इन्टियाए 9 और 8 तरिक 24 यानि कि 249 जो कि क्या हो गया पूरी तरीके से कड़ गया दोस्तों और इसका वर्गमूल क्या है दोस्तों यानि कि ये जो 1849 है जो इसका वर्गमूल क्या होगा तिरालिस होगा 1849 का धन वर्गमूल क्या होगा दोस्तों 43 होगा बहुत आसानी से हम लोग भाग विधी से solve कर लेते हैं दोस्तों तो इस तरीके से question पूछे जाएंगे तो हम लोग आसानी से कर लेंगे अगर इस तरीके से question पूछे गए तो यानि कि क्याई 1,2,3,4 से कोई भी question हम से पूछा जाएगा तो हम लोग आसानी से कर लेंगे यानि कि हम लोग unit 1, unit 2, unit 3, unit 4 कवर कर लिए दोस्तों कितने कम समय में ये सारे unit कवर कर लिए तो हमें बस concept याद रखना है दोस्तों तो 576 को भी हम लोग बागविदी से solve कर सकते हैं दोस्तों 1849 को भी आपको करके दिखाए अब हम लोग चलते हैं आगे आगे हम लोग next unit को discuss करने माले हैं तो सबसे पहले हम इसको क्या कर लेते हैं जूम कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कुछ महत्पूर परिभासाएं पढ़ेंगे यानि कि कुछ ऐसे concept होते हैं जो आसानी से हम लोग discuss कर लेते हैं तो कुछ महत्पूर परिभासाएं पढ़ेंगे यह क्या लिखाएं दोस्तों कुछ महत्पूर परिभासाएं जिसमें हम लोग discuss करने वाले हैं सबसे पहले प्राइक्ता क्या लिखाएं यह दोस्तों प्राइक्ता क्या प्राइक्ता को सभी लोग जानते हो probability भी बोलते हैं तो प्राइक्ता का definition क्या होता है किसी घटना के होने की संभावना को हम लोग क्या कहते हैं प्राइक्ता कहते हैं तो यह definition याद रखना अगर definition आप लोग नहीं याद कर सकते हैं बस यह याद रखना जैसे हम लोग सिक्का उछालते हैं दोस्तों जो सिक्का उछालते हैं तो किसी घटना के घडित होने की संभावना, एक्जामपल के रूप में देखो, किसी क्रिकेट मैच को जीतने और हारने की प्राइक्टा क्या होती, 50% होती, या तो हारेगा, या तो जीतेगा, और प्राइक्टा का यूज कहां कहां पे होता, ये भी दिया गया है, तो यूज हम लोग सांखिकी में करते हैं, गडित में करते हैं, विज्ञान में करते हैं, दर्सन सास्त में करते हैं, आदिया ऐसे बहुत सारी छेत्र हैं, जहां पर हम लोग प्राइक्टा को यूज करते हैं, प्रतिदर्स समिष्टी क्या है इसको देखते हैं जिसको हम लोग generally yes से क्या करते हैं प्रदर्सित करते हैं दोस्तों तो प्रतिदर्स समिष्टी यहाँ पर definition दिया गया है ध्यान से देखो प्रतिदरस समिष्टी प्रियोग के सभी संभावित परिणामों का संगरा होता है इसे yes से प्रदर्सित करते हैं अगर आपको definition नहीं समझ माया तो कोई बात नहीं आपको समझाने की कोशिस करता हूँ इसको किस प्रदर्सित करते हैं? yes से यह तो आपको समझ में आ गया होगा अब जैसे मैं सिक्का उछाला तो सिक्का उछाला तो क्या आएगा या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा तो यही जो हेड और टेल आएगा इसको हम लोग इस तरीके से लिख लेते तो वही चीज यहाँ पर बताया गया है कि जो संभावित पैडाम आते हैं उन्ही के संग्रा को क्या कहते हैं हम लोग प्रतिदर्स समिष्टी कहते हैं यहाँ पर एजाम्पल दिया गया दोस्तों जब एक सिक्क्यों को एक बार उच्छाला जाता है तो या तो हेड आएगा या तिल आएगा तो यह जो संग्रहित कर लिए हम लोग पैडाम को इसी को हम लोग क्या बोलते हैं प्रतिदर्स समिष्टी बोलते हैं उदारण दो भी दिया गया जब छा फलक वाले पासों को एक बार फेका जाता है यानि कि कोई पास आया जब उसको हम लोग फेकते हैं या तो एक आएगा या तो दो आएगा या तो 3 आएगा या तो 4 आएगा या 5 या 6 इन में से कुछ आएगा तो ये परिणाम है इस परिणाम को हम लोग एक जगा पर क्या कर लेते हैं इसी को हम लोग क्या बोलते हैं प्रतिदर्स समिष्टी बोलते हैं तो प्राइक्ता आप लोग समझ ले प्राइक्ता क्या होता किसी घटना के घटित होने की संभावना, यानि कि जो संभावना हमें दिखता, उसी को अम लोग क्या बोलते हैं, probability बोलते हैं, ठीक तूँ, उसमें जो हमें एक याद रखना है, प्रतिदर्स समिष्टी, प्रतिदर्स समिष्टी क्या लगती, जो घटना की घटित होने के परड़ाम है, उनको हम लोग क्या करते हैं, एक अठा एक जगा पे रख लेते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिदर्स समिष्टी बोलते हैं, आगे हम लोग देखते हैं, next page पे चलते हैं, दोस्तों बहुत आसानी से मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, और बहुत कम चीजें आप लोगों को याद रखना होगा, और इतना चीज अगर आप लोग याद रखनें, कोई भी question आप लोग आसानी से solve कर लेंगे, ये मेरी guarantee है आप लोगों से, आगे हम लोग देखते हैं, आगे यहाँ सिक्के की बात किया गया है, सिक्के के बारे में हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिस करते हैं, अगर सिक्का को उच्छा लेंगे तो head आता, तो head किसको कहते हैं, और tail किसको कहते हैं, आप लोग अक्सर cricket match वगारे ठेलते रहते हैं, तो आप लोगों को पता भी होगा, जिस तरफ असोक अस्तंभ हमें सिक्का में दिखाई देता, उसकों लोग क्या बोलते हैं, head बोलते हैं दोस्तों, और tail किसको बोलते हैं, असोक अस्तंभ के विप्रीत वाला जो पार्ट होता, उसकों लोग tail बोलते हैं, तो कुछ important महत्त पूर पॉइंट है, इनको आप लोग याद रखिएगा, तो किसी सिक्के को उच्छालने पर, सीर्स या पूच की उपर आने की संभावना क्या होता, समान होता है, सभी लोग जानते जब सिक्के को उच्छालेंगे, या तो सीर्स आएगे या तो पूच, सीर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, head बोलते हैं, दोस्तों अब पूच को क्या बोलते हैं, tail बोलते हैं, आगे किसी समांगी पासो को फेकने पर, उस पर अंकित संख्याएं एक, दो, तीन, चार, पांच्या में से प्रत्यक के उपर आने की संभावना क्या होती है समान होती है हम लोग पासा फेकेंगे तो या एक आ सकता या दो आ सकता या तीन ऐसे छह तक आ सकते कोई भी संख्या आ सकते है और उनकी जो probability होगी और क्या होगी समान होगी अब हम लोग कुछ प्रियोग करके देखते हैं दोस्तों जैसे यहाँ पर दो या तीन सिक्कों को एक साथ फेकेंगे तो क्या घटना घटित होगा इसके बारे में हम लोग जानते हैं बहुत ध्यान से समझीएगा दोस्तों तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा प्राइक्ता जल्दी किसी को समझ में आता नहीं तो प्राइक्ता में आप लोगों को क्या याद रखना सबसे पहले प्राइक्ता याद रखना प्राइक्ता क्या होता है किसी घटना के घटित होने की संभावना और जो संभावना घटित होता है जो परिडाम अपने को मिल रहा है उसको हम लोग एक जगा संग्रहित कर लेते तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं प्रतिदर्स समिष्टी जिसको हम लोग ऐस से प्रदर्सित करते हैं सिक्के में दो पट होते हैं एक को हम लोग हेड बोलते हैं और एक को हम लोग टेल बोलते हैं तो हमें पासा और सिक्का के बारे में पढ़ना है तो सबसे पहले हम लोग अगर सिक्का को उछा लेंगे अगर माल लेते कोई सिक्का उछा ले तो हमें क्या मिलेगा या तो हेड मि अगर एक साथ हम लोग क्या कर रहें, दो सिक्के उचाल रहे हैं, तो वही जी जहाँ पर लिखा है, प्रथम सिक्के पर सीर्स आने के संगत, दूती सिक्के पर सीर्स या पूछ आ सकता है, इसी प्रकार प्रथम सिक्के पर पूछ आने के संगत, दूती सिक्के पर सीर्स या प अब जब दूसरा सिक्का उछा लेंगे, तो दूसरे सिक्के में, इसके संदर्व में या तो head आएगा, या तो tell आएगा, इसी प्रकार अगर tell के संदर्व में बात करूती यहाँ भी head या tell आशकता है, आ सकता है कि नहीं, यानि कि अगर दो सिक्के को हम लोग एक साथ उछा तो हमें जो प्रतिदर्स समिष्टी मिलने वाली एस मिलने वाली है पाला मिल सकता हेड हेड ठीक तो वही चीज लिखा हेड हेड दूसरा मिल सकता हेड टेल तो हेड टेल लिख दिया है अब दूसरे सिक्के में अगर सिक्के को उछाल रहा है तो टेल अगर आया टेल के संदर् पर देखो पहला सिक्का जब पहले के संदर्व अब टेल के संदर्व में अगर हम लोग बात करें टेल के संदर्व में यालि कि पहले सिक्के में अगर टेल मिला तो दूसरे सिक्के में हेड टेल मिल सकता है तीसरे सिक्के में भी क्या मिलेगा हेड टेल मिल सकता है चीजे समझने की कोशिस करो मैं फिर से आपको समझा रहा पहला सिक्का जब हम लोग उच्छा लेंगे तो हमें क्या मिलेगा या तो head मिलेगा या तो tail मिलेगा यानि कि अपने पास दो परिडाम मिले अब हम लोग दूसरे सिक्के पर आते हैं अब दूसरे सिक्के को उच्छानने के लिए अपने पास जो reference हो गया कितने हो गया एक तो दोनों के लिए हम लोग अलग-अलग देखेंगे सबसे पहले head के reference में हम लोग बात करते हैं head के reference में अगर दूसरा सिक्का उछा लेंगे तो हमें क्या मिलेगा या तो head मिल सकता या तो tail मिल सकता वही चीज बताया गया आब हम लोग दूसरे जब दूसरा उच्छाले head और tail मिला यानि कि दो reference यहां भी मिला आप हम लोग तीसरा उच्छालने वाले हैं तीसरा उच्छालेंगे तो या तो head मिलेगा या tail मिलेगा किसके reference में head के reference में उसी प्रकार यहां tail के reference में भी हमें या तो head मिलेगा या तो tail मिलेगा इसी प्रकार भी हो जाएगा अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आए दोस्तों कोई बात नहीं तो हम लोग क्या करते हैं अगर तीन सिक्कों को साथ में उछालते हैं तो हमें कितने परिडाम मिलते हैं आठ परिडाम मिलते हैं तो आप लोग याद कर सकते हो ठीक अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप लोग याद कर सकते हैं तो पहला जो condition होगा तीन सिक्के को उछा लेंगे तो हमें क्या मिलेगा head, head, head दूसरा क्या मिलेगा head, head, tail तीसरा क्या मिलेगा head, tail, head और चौथा क्या मिलेगा head, tail, tail इसी प्रकार पांच हुमा क्या मिलेगा टेल हेड हेड और फिर उसकी बाद छट हुमा क्या मिलेगा हेड हेड टेल इसी प्रकार क्या हो जाएगा टेल टेल हेड और टेल टेल यानि कि आठ परेडाम मिलते हैं दोस्तों यह आठ परेडाम मैं यहां पर आप लोगों को दिखा दिया हूं तो आप लोग क्या करते हैं अगर समझ गए तो बहुत अच्छी बात अगर नहीं समझे तो आप लोग क्या करिएगा याद कर लिगजिएगा दोस्तों अब इसी प्रकार अगर हम लोग दो पासे को एक साथ उछा लेंगे तो हमें क्या मिलने वाला एक पासा को उछालते तो हमें परिडाम कितने मिलते हैं यानि कि अगर कोई पासा है अगर हम लोग उसको उच्छा लेंगे तो हमें जो परिडाम मिलते हैं संभव परिडाम वो कितने मिलते हैं दोस्तो च्छा मिलते हैं यानि कि एक दो तीन चार पांच च्छा तो वही चीज़ दिया गया है तो अगर हम लोग पासे को उच्छा रह अब जब दूसरा पासा उच्छा लेंगे तो अब हर के संदर्व में हमें क्या मिलेगा च्छा परेडाम मिलेगा यानि कि एक के संदर्व में हमें कितने परेडाम मिलेंगे च्छा मिलेंगे दो के संदर्व में भी हमें च्छा परेडाम मिलेंगे इसी प्रकार तीन के संदर् में भी तो 6-6 परिणाम मिलेंगे दोस्तों यानि कि टोटल कितने हो गए एक के संदर्व में 6 तीसी प्रकार 6 है तो 6 के संदर्व में कितने हो जाएंगे 36 हो जाएंगे यानि कि अगर दो पासे को एक साथ उचा लेंगे तो हमें संभव परिणाम कितने मिलने वाले हैं दोस्तों 36 मिलने वाले हैं अब हम लोग बात करते हैं कुछ अब अगर ये चीजे आप लोग याद कर ले रहे हैं तो अच्छी बात है अगर नहीं याद कर पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं तो 4-5 लाइन है इसको आप लोग आसानी से य जाद कर सकते, इस line को आप लोग याद कर लिजे दोस्तों, तो जैसे यहाँ पर अगर आप लोग देखो, अगर एक सिक्के उछानने पर प्रतेक घठना के घठित होने की समभावना, क्या होती है? एक बटे दो, इस लाइन को आप लोग यादी कर सकते हो, अगर एक सिक्का उछालते हैं तो दो परिड़ाम मिलते हैं, या तो हेड मिलेंगे या तो ठेल मिलेंगे तो यारनी इसलिए जो संभावना यारनी कि प्राइक्ता जो मिल दही हो कितना मिल दही है, एक बटे दो गा, इसी प्रकार दो सिक्के को जब एक साथ उचालने पर प्रत्य घटना के घटित होने की जो संभावना मिलती है क्या मिलता है दोस्तों एक बटे चार इसी प्रकार तीन सिक्के को जब हम लोग एक साथ उचालते हैं तो प्रत्य घटना के घटित होने की संभावना क्या होती है एक बटे आट, यानि कि सिक्के के संदर्व में हमें तीन पॉइंट याद रखना, दोस्तुबर, अगर एक सिक्का को उछा लेंगे तो घटित होने की संभावना एक बटे दो, दो सिक्के को एक साथ उछा लेंगे तो घटित होने की संभावना एक बटे चार, तीन सिक्के को दो पासा को एक साथ उचा लेंगे तो घटित होने की जो संभावना होगी हो क्या होगी एक बटे चतिस उदारड भी आप लोगों को बता दे रहा हूं इससे रिलेटिट किस प्रकार के कोईस्चन एकजाम में पूछे जा सकते हैं तो यहाँ पे उदारड आप दो सकते हैं ए तीन काली गेद रखा है माल यह क्या है यह थैला है इसमें च्छा क्या है लाल गेद हो गया ठीक और तीन क्या हो गया काली गेद हो गया यानि इस थैले में टोटल गेद जो रखी गया यहो कितना रखा गया नौ रखा है तो हमसे पूछा गया काली गेद निकालने की यानि कि ये जो थैला है इसमें 9 गेद है तो 9 में से काली गेद हम जो लोग निकालेंगे तो कितनी प्रकार की घटना घटित हो सकती वही पूछा गया है तो 9 है टोटल 9 बाल निकल सकते हैं 9 में तो काली तो 3 ही है दोस्टों ने, तो इसको हम लोग किस प्रकाल लिख सकते हैं? अगर इसका प्राइक्ता अगर अपने को निकालना हो, तो 3 बटे 9 यानि कि 3 ही, टोटल तो 9 बॉल है इसमें, लेकिन काली तो 3 ही है, तो सबसे उपर तीन लिख देंगे तोटल नहीं है यानि कि जो प्राइक्ता निकले गई यूँ क्या होगी एक बटे तीन यानि कि एक बटे तीन चांस है कि काली गेद अपनी को मिलेगा तो प्राइक्ता वाला चैप्टर भी दोस्तों खतम हो गया है अब हम लोग आगे चलत अजने में कोई दिक्कत नहीं होने वाला आप लोगों को एक्जामपल भी मैंने बता दिया जो टापिक पढ़ा रहा हूं उस टापिक से रिलेटेड एक्जामपल भी बता दे रहा हूं तो आप लोगों को खुद समझ में आ रहा कितना आसान है तो हम लोग देखते हैं यह पर अब इकाई 10 जो है आव वर्गी कृत आपड़ों की माधिका यह वह बहुलग यह भी बहुत आसान है दोस्तों हम लोग इसको भी आसानी से समझ सकते हैं तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होने वाला है तो इकाई 10 में हम लोग पढ़ने वाले हैं माधिका और बहुलग क् माधिका होता क्या है तो माधिका में हम लोग देखो definition पढ़ लो definition के बाद मैं आपको समझाता हूँ कि माधिका होता क्या है तो यहाँ पर दिया गया है यदि आखणों को आरोही या अरोही क्रम में विवस्थित किया जाए तो मध्ध में पढ़ने वाले पद का मान क्या हो नाम से समझ लो अगर किसी भी संख्या को हम लोग या तो आरोही क्रम में लिखे या तो अवरोही क्रम में लिखे ठीक तो जो संख्या मत दिमें पड़ेगी उसी को हम लोग क्या बोलेंगे माधिका बोलेंगे तो माधिका कैसे ग्याद करेंगे अपने पास मालो कोई भी जब आरोही औरोही क्रम में लिख लेंगे किसी एक क्रम में लिखेंगे दोस्तों जब लिख लेंगे तो हम लोग गिनेंगे जो संख्या मद्ध में पड़ेगी उसी को हम लोग क्या बोलेंगे माद्धिका बोलेंगे तो आईए मैं एक जांबल के थूरू इसको समझाएंगे भी आपको, तो सबसे पहले देख लेते मादिका ग्याद करने का जो step है, तो पहला जो है, जब आकड़े बिसम संख्या में हूँ, तो मादिका का फार्मूला क्या होता है, तो मादिका का जो फार्मूला होता है, n प्लस 1 बटे 2 में पद का मा, अगर आकड़ा जो हमें दिया अगर वो बिसम में है, यानि कि 3 है, 5 है, 7 है, 9 है, अगर इस प्रकार के आकड़े अपने को मिल रहे हैं, तो इनका जो फर्मूला होगा N प्लस 1 बटे 2 में पद का मान, ये क्या होगा, माद्धिका होगा, अब उदारण से समझ लेते हैं, तो आसानी से समझ माद्धिका, तो लिया गया कच्छाच्छा के 5 छात्रों का भार जो है, 49 है, 55 है, 43 है, 57 है और 52 केजी है, तो हमें इनका क्या करना है, माद्धिका ग्याद करना, तो सबसे पहले ये जो दिये गए हैं छात्र, इनको हम लोग क्या करते हैं, और रोही क्रम में लिख लेते हैं, और रोही का मतल तब होता है, सबसे जो बड़ी संख्या होती है, उसको हम लोग सबसे पहले लिखते हैं, तो सबसे बड़ी संख्या इन में क्या है, 57 है, तो 57 को लिखा है, फिर 55 है, फिर 52 है, फिर 49 है, फिर 43 है, अब इसमें देखेंगे कितने पद हैं, तो एक पद, दो पद, तीन पद, चा पार पद और पांच पद यानि कि N का जो मान होगा यहाँ पर हो कितना होगा 5 होगा तो यानि कि यह जो N बराबर क्या मिलना 5 मिलना जो कि विसम है ठीक तो अगर इसके फार्मुले की बात करो अभी जेश्ट हम लोग फार्मुले पड़े N पलस 1 बटे N प्लस 1 बटे 2 में पद का जो मान होता वही क्या होता है मादिका होता तो यहाँ पर लिखा गया मादिका का फार्मूला यहाँ पर आप लोग दिख सकते है N प्लस N प्लस 1 डिवाइड बाई 2 में पद का मान क्या होगा मादिका तो यानि कि 5 पद है पांच में एक जोड़ दी अच्छा हो गया बटे दो तो च्छा को दो से काटेंगे तीन तो जो तीसरा पद होगा हो क्या होगा माद्दिका होगा यानि कि पहला दूसरा तीसरा यह जो तीसरा पद यानि कि तीसरा पद क्या है बावन तो यही 52 क्या होगा मात दिखा होगा तो कितना आसान है दोस्तों अगर आकड़ा क्या हो सम हो तब क्या होगा मात दिखा है तो इसके लिए भी फार्मूला दिया गया है तो फार्मूले को याद रख सकते हैं तो फार्मूला ये है यहाँ पे देखो जब आगड़े sum हो तो sum के लिए formula क्या है n बटे 2 में पद का मान plus n बटे 2 प्लस 1 में पद का मान मान लेते हैं किसी में क्या है 6 पद है example से समझो n का मान कितना है 6 n equal to कितना है दोस्तो 6 है तो अगर इसका माद्धिका निकालना क्योंकि यह क्या है sum है तो इसका माद्धिका हम लोगा असानी से निकाल सकते 6 बटे 2 6 बटे 2 में पद का मान अब प्लस 6 बटे 2 प्लस 1 में पद का मान अब पूरे का बटे 2 कर देंगे यानि कि 6 बटे 2 करेंगे तीसरे पद का मान तीसरे पद का मान प्लस चोथे पद कमान बटे जितनी संख्यदी रहेगी उसमें हम लोग जनलनी क्या करना अगर फार्मूला आपको टफ लग रहा है दोस्तों तो आपको क्या करना है इस प्रकार से याद कर सकते हो देखो मैं आपको फिर से एक बार समझाता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा द्यान से समझेगा दो कंडिशन हो सकते हैं एक तो सम मिल सकता दूसरा क्या मिल सकता बिसम तो बिसम में तो बहुत आसान है जो बीच में पढ़ता वही क्या होता मादी क्या होता सम में क्या होता सम में दो आकड़े मद्ध में पढ़ते हैं यानि कि दो पद मद्ध में पढ़ते हैं ठीक उसको निकालने का है जैसे माल लिए कितने n बराबर च्छा आ गया है ये क्या है सम पद है तो सम पद में हम लोग क्या करेंगे इसमें दो का भाग दे देंगे तो दो का भाग दिये, तो क्या मिला पहला, तीसरा पद, तीसरा पद का मान, जब एक मिल गया तो उससे एक आगे होगा, क्या हो जाएगा, प्लस लगा देंगे, चौथा पद का मान, बटे दो कर देंगे, इस प्रकार हम लोग क्या करेंगे, माध्धिका निकाल लेंगे, को भी आप समझ लीजिए दोस्तों आसानी से इसको मैं सबसे पहले क्या करता हूं जूम कर देता हूं दिया गया बिद्याले की बास्केट बाल टीम द्वारा दस मैचों में प्राप्त अंक निम्नुमत है दस बारा आठ नौ इग्यारा उनीस तेरा दस बीस बाइस मैच के अं इसको हम लोग सबसे पहले आरोही क्रम में लिख लेते हैं तो आरोही क्रम में क्या होता जो सबसे छोटा होता उसको सबसे पहले लिखते हैं तो आठ नौ दस यह इसको आरोही क्रम में लिख लेते हैं इसमें पद कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ बीच पद एक बार मैं यहां पर देख लेता हूं, यहां मैं इसको आरोई और रोई क्रम में लिख लेता हूं, सबसे छोटा क्या है, आठ है, फिर उसके बाद क्या है, आठ को हम लोग लिख लिए, फिर क्या है, नौ है, नौ को भी लिख लिए हम लोग, तो उसके बाद क्या है, द 12 को भी हम लोग लिख ले 12 के बाद क्या है देखो 10 दोस्तों दो बार है तो 10 एक तो यहां पर है और एक यहां पर तो यही 10 छूट गया था ठीक तो 10 को दो बार हम लोग लिख ले अब 10 पद हो गया ठीक तो n बराबर 10 हो गया तो n बराबर 10 हो गया तो हम लोग 10 में क्या करें दो का भाग दे देंगे तो पांचमवा पद प्लस छटमवा पद डिवाइड बाई दो यहाँ पे देखो दस बटे दो में पद का मान प्लस दस बटे दो प्लस वन में पद का मान बटे दो तो दस बटे दो में पद कमान मतलब पांचमें पद कमान और ये छटमें पद कमान ठीच बटे दो तो पांचवे पद कमान क्या होगा? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा तो पांचवे पद कमान क्या आ गया? 11 और छटवे पद कमान क्या आ गया? 12 आ गया तो 11 प्लस 12 बटे 2 कर दिये, 23 बटे 2 आ गया और 23 बटे 2 क्या होता है? 11 दस हम लो 5 तो अगर आकड़ा sum है दोस्तों तो जितने पद हैं उसमें हम लोग क्या करेंगे सीधे 2 से भाग दे देंगे जैसे 10 पद हैं 10 में हम लोग क्या करेंगे 2 से भाग देंगे तो 2 से भाग देंगे तो 5 आ गया उसमें जो संख्या सबसे ज़्यादा बारा है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बहुलग बोलते हैं तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं डिफनीशन दिये गए आकड़े में सबसे अधिक बार आने वाले पद को हम लोग क्या बोलते हैं बहुलग कहते हैं अर्थाद जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होती वह पद क्या कलाता है बहुलग कलाता है तेहाँ पे हम लोग देख सकते हैं दस छात्रों द्वारा प्राप्त किये गए निम्न लिखित अंकों का बहुलग ग्याद कीजे तो इस आकड़े में देख सकते हैं कि सबसे सबसे अधिक है तो यानि जो बहुलग होगा इस आकड़ा का वहलोग क्या होगा नेस्ट पेज में चलते हैं दोस्तों 11 11 के बात करते अभी तक हम लोग दोस्तों 10 इकाई को क्या कर लेए डिस्कस कर लिए यानि कि 10 को गबर कर ली किसी उनिट में आपको प्राब्लम नहीं हुए होगी दोस्तों ये पूरा संपूर मैद को मैं आप लोगों कबर कराने वाला हूँ तो आप लोग बस बढ़ते जाएए बहुत अच्छा है सारे स्लेबस का मैं निचोड आपके सामने रखा हूँ दोस्तों तो बस आप लोग समझते चलिए अगला जो टॉपिक हो क्या है त्रिकोड मिती अनुपात इसमें सबको बहुत दिक्कत होता दोस्तों लेकिन हम लोगों कोई दिक्कत नहीं होने वाला है तो त्रिकोड मिती अनुपात की अधारा दिया गया है तो त्रिकोड मिती अनपात में सबसे पहले जो हम लोगों को याद रखना एक समकोड त्रिभुज बस आप लोगों को क्या याद रखना एक समकोड त्रिभुज तो समकोड त्रिभुज में एक कोड क्या होता है नब्बे अंस का होता है तो इस कोड को हम लोग 90S माल लेती यहाँ पर समकोर ते बुज मैं बनाया हूँ तो इसमें एक concept होता है माल लो मैं यहाँ पर harsh हीटा माल लिया यहाँ पर मैंने क्या माल लिया YLaughs तो जो कोड के सामने की भूजा होती है जैसे ये कोड हो गया ठीक जिसकों लोग अगल बोलते हैं अगल के सामने वाली भुजा हमेशा क्या होती है लंभ होती है तो बस ये याद रखना हम लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं हम लोग generally क्या बोल देंगे इसको लंभ बोल देंगे लेकिन ऐसा नहीं है एंगल के सामने वाली भुजा हमेशा क्या होता लंब होता है और जो एंगल से सटी हुई भुजा होती हो क्या होता है आधार होता है और जो सबसे बड़ी भुजा होती है कर होती तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर हम लोग कोड इसको मा तो इसके सामने वाली भुजा क्या हो गई लंब हो गई ठीक और जो एंगल से लगी हुई भुजा होती इसको हम लोग क्या बोलते हैं आधार बोलते हैं तो एंगल से सटी ही भुजा ये है तो आधार हो गया जो सबसे बड़ी भुजा हो गई हो क्या हो गया कर हो गया बस इत पलगानी से कर लेंगे दोस्सकों नहीं आता हुआ उसको भी ट्रिकोड में ती अवा जाएगा। तो इसके लिए चा चीज अपने को याद रखना है.. Sign-Cos 10 तो सबसे पहले तो 3 ही याद रखना है Sign-Cos और 10 तो सबसे पहले क्या है Sign साइन के लिए जो हम लोग Trick बनाएंगे L बाटे K यानि कि लाल बाटे काक्छा में सबसे पहले क्या आ रहा L आ रहा है L को हम लोग लंब बोलते है K को क्या बोलते है बोलते हैं दूसे नमबर पर कास आ रहा है तो कास कе लिए हो जाएगा A अपान के यानि का उठार बते कर और तीशे नमबर पर 10 आ रहा है तो 10 के लिए L अपान यानि कि लंब बते आधार तो यहां पे हम लोग समझते हैं सबसे पहले नमबर पर क्या है? sin θ, तो sin θ, एल अपान के का मतलब होता लंब बटे कड, तो लंब क्या है यहाँ पर दोस्तों B और C है, यानि कि B C भुजा, बटे कड क्या हो गया भुजा, कड अगर हम लोग देखें तो कड यहाँ पर क्या है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा मैं गलत कर दिया हूँ कास θ cherry क्या है? आधार बटे कड, तो आधार क्या है A, B अव कड क्या है? A, C, A, B, बटे C हो गया 10 θ, बराबर, लाल बटे कक्का होता तो लंब बटे आधार तो लंब बटे आधार में लंब क्या है? B, C है और आधार क्या है? A, B, है अब साइन का सगर 10 पता चल गया इनका उल्टा क्या होता जैसे साइन का उल्टा की बात करूँ यहीं पर लिख दे रहा हूं तो ज़्यादा समझ में आगा है साइन का उल्टा जो होता है क्या होता है कोसिक होता है तो sign का उल्टा है तो sign का उल्टा है तो हम लोग क्या लिख देंगे A B upon B C लिख देंगे तो sign का उल्टा है तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे A B upon B C cos theta का उल्टा क्या हो जाएगा 6 theta ते क्या है cos का उल्टा है तो इसका उल्टा कर देंगे यानि कि 6 ठीटा बराबर क्या हो जाएगा AC अपान AB यानि कि कड अपान आधार और 10 का उल्टा क्या होता काट होता है तो यह क्या हो जाएगा AB अपान BC तो यही चीज लिखा है काट ठीटा बराबर क्या होता है 10 का उल्टा तो 10 का उल्टा क्या हो जाएगा आधार बटे लम यानि ये देखो काट ठीटा बराबर क्या हो जाएगा 1 अपान 10 ठीटा सिख ठीटा बराबर हो जाएगा 1 अपान कौश ठीटा कोश सिख ठीटा बराबर 1 अपान साइन ठीटा यहाँ पर दोस्तों गलती हुआ है इस गलती को सुधाल लेना कड़ कड़ क्या है A C है A B की जगा पर यहाँ पर क्या होगा दोस्तों C होगा अब हम लोग ट्रिकोर्ड मिती अनपातों के बीच संबंध याद करेंगे यानी कि 6 चीज याद रखना Sf5 नहीं याद रखना अपने को केवल 3 याद रखना क्या याद रखना Sf5 याद रखना Сf5 इसके लिए सबसे पहले ट्रिक लाल बटे कका ये याद रखना L का मतलब क्या हो गया Lumb Auket का मतलब क्या हो गया कड है तो यह क्या होता है साइन होता है यह याद हो गया दूसरा क्या है एक का मतलब आधार और के का मतलब क्या होता है यह क्या होता है कास होता है ठीक और अपान एक का मतलब क्या होता है लंबटे आधार और लंबटे आधार क्या होता है टैन होता है इन तीनों का उल्टा क्या ह हो जाता है, sin का उल्टा क्या होता, कोसिक, sin का उल्टा कोसिक, cos का सिक और tan का काट, बस ही यह याद रखना, अब हम लोग कुछ relations पढ़ने वाले हैं, relation त्रिकोड में ती अनपातों के वीच संबन, तो tan ठीटा बराबर क्या होता है, दोस्तों, sin ठीटा पान cos ठीटा, tan ठीटा बराबर क्या होता है, sin ठीटा पान cos ठीटा, तो car ठीटा बराबर क्या हो जाएगा, cos ठीटा पान sin ठीटा, एक relation बहुत पुछा जाता है, रट लेना, sin square ठीटा प्लस cos square ठीटा बराबर क्या होता है, one होता है, इसको याद कर लेना दोस्तों, sin square theta प्लस cos square theta बराबर क्या होता है, 1 होता है, तो इसी प्रकार sin को अगर हम लोग इधर ही रखें और cos square theta को दूसरी तरफ ले जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, minus हो जाएगा, तो आई है, sin square theta बराबर 1 minus cos square theta, cos square theta बराबर क्या हो जाएगा, 1 minus sin square theta, देखो त्रिकोड मिती में यही 6 चीज याद रखना है दोस्तों, अब हम लोग क्या करेंगे, त्रिकोड मिती के जो अनपात होते हैं, उनके कुछ मान दिये गए हैं, उसको हम लोग देखते हैं, यह सारडी बस याद कर लेना दोस्तों, अगर यह सारडी आप लोग याद कर लें, तो इससे related आप लोग कई question आसानी से कर लेंगे, तो सारडी याद करना बहुत आसान है, ठीक तिये क्या है theta, यहाँ पर देखो 0, 30, 45, 60 और 90 के सब ही त्रिकोड मिती अनपातों के क्या हैं, मान दिये गए हैं, ठीक तिये theta हो गया यहाँ पर 0, 30, 45, 60 और 90 लिखा हैं, तो सबसे पहले sign, cast और 10, इनी तीन का याद रखना दो, तो अगर इन तीन का याद रख लिए, तो automatic जो बचे तीन हैं, उनको हम लोग उल्टा करके निकाल लेंगे, क्योंकि sign का उल्टा क्या होता है, को से खोता है, और cast का उल्टा क्य क्या होता है, 0, तो हमेशा याद रखना, sign 0 का मान क्या होता है, 0 होता है, sign 30 हंस का मान क्या होता है, 1 बटे 2 होता है, और sign 45 हंस का मान क्या होता है, 1 बटे करड़ी में 2, और sign 60 हंस का मान क्या होता है, करड़ी में 3 by 2, और sign 90 हंस का मान क्या होता है, 1 होता है, तो ऐसे याद र जाएगा 1 हो जाएगा ठी तो नप्पे अंस का मान 1 और 0 अंस का मान क्या होगा 0 होगा तो 30 का मान क्या होगा एक बटे 2 और 45 का एक बटे root 2 और फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा करड़ी में 3 by 2 तो एक याद कर ले जब साइन ठीटा क्यात कर लिए इसी को हम लोग क्या करेंगे अब इधर से लिख देंगे यानि कि 1 काड़ी में 3 by 2 1 by root 2 1 by 2 यानि कि अभी तो हम लोग इस तरीके से लिखे थे अब यही मान हम लोग जो यह मान अपने को मिला है फर्स्ट टेबल में इसी को हम लोग क्या करेंगे इधर से लिख देंगे इधर से यानि कि सबसे पहले 1 लिख दिये फिर root 3 by 2 लिख लिए 1 by root 2 1 by 2 तो ऐसे याद कर सकते हो ट्रिक से नहीं तो अगर एक दो बार दोस्तो अगर table बना के याद करोगे तो याद हो जाएगा बहुत बड़ी बात नहीं तो आप लोग इसको याद कर लिजेगा तो यहाँ से fix है इस table से अगर आप लोग याद कर लोगे तो 2 से 3 question आसानी से solve कर लोगे ऐसे question पूछे जाते हैं दोस्तों हमसे पूछ लिया sign square ती संस प्लस काट स्क्वायर 45 संस का मान क्या होगा अगर हमें क्या है मान याद है तो हमें पता साइन ती संस का मान क्या होता है एक बट्टे दो होता है तो एक बट्टे दो का square और काट 45 संस का मान क्या होता है तो काट 45 संस का मान 1 होता है तो 1 का square ठीक तो यह आसानी से solve होगे अग नहीं यह क्या होगे एक बट्टे 4 प्लस 1 यह क्या हो गए एक प्लस चार बटे चार यानि कि पांच बटे चार अगर अपने को मान याद है तो हम लोग इस तरीके के कम सी कम बहुत क्यूच्चन पूचे जाते हैं दोस्तों हम लोग आसानी से solve कल लेंगे यहाँ पे 10 0 अंस का मान क्या होता है 0 10-3 अंस का मान 1 by root 2 10-45 अंस का मान 1 और 10-6 अंस का मान क्या होता है root 3 होता है तो यही 3 याद रखने हैं दो तो अगर यह 3 याद रख लिए बाकी को हम लोग क्या करते हैं उल्टा करके निकाल लेते हैं जैसे यह 3 sign 0 अंस का मान क्या हो जाएगा जीरो बटे जीरो अब कोसेक का अगर हम लोग निकाले अगर sign का याद है माल लेता हो कोसेक क्या होता है sign का उल्टा होता है यह क्या होता है sign का उल्टा होता है कोसेक क्या होता sign का उल्टा होता है तो sign का मान याद है sign का मान क्या होता साइन ती जीरो अंस की बात करूं तो जीरो होता है साइन तीस अंस की बात करूं तो एक बटे दो होता है ये क्या होता है साइन पैतालिस अंस का मान क्या होता है तो वन बाई रूट टू और साइन साथ अंस का मान होता है रूट थ्री बाई टू और इसका क्या होता है वन होता तो इसको उल्टा कर दें तो अगर उल्टा करेंगे तो जीरो बटे जीरो क्या हो जाएगा अब ये क्या है एक बटे दो है तो एक बटे दो का उल्टा क्या होता दो होता है वन बाई रूट टू का उल्टा क्या होता है यह होता है, root 3 by 2 का उल्टा क्या होता है, यह, और इसमें क्या हो जाएगा, 0 by 1 हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या माना आ जाएगा, 0 आ जाएगा, बस यह याद रखना दोस्तों, अब हम लोग आगे चलते हैं, इकाई 12 की तरफ, इकाई 12 में हम लोग आसानी से समझते हैं, इकाई 12 क्या है, लंब बृत्ती बेलन और लंब बृत्ती संकु, तो लंब बृत्ती बेलन तथा लंब बृत्ती संकु कैसे बनता है, तो सबसे पहले यह जान लोग, सबी लोग जानते हो, अगर हम लोग बात करे लंब बृत्ती बेलन तो लंब बृत्ती बेलन कुछ इस प्रकार बनता है दोस्तों ठीक अगर लंब बृत्ती संकु की बात करूं तो क्या होता है एक समकोर्ट त्रिबूच बना लिए समकोर्ट त्रिबूच को हम लोग क्या करेंगे इस भुजा के परता क्या करेंगे घुमा देंगे तो इस भुजा के परता घुमाएंगे तो कुछ इस प्रकार को हमें ये क्या हो गया लंब बृत्ती संक हो गया ये क्या हो गया लंब बृत्ती बेलन तो इसमें बस हमें फार्मूला याद रखना दोस्तों फार्मूला के अलावा कुछ भी नहीं याद रखना है बस फार्मूला याद रख लेंगे तो कोई भी क्वेस्चन आएगा तो हम लोग क क्या करेंगे? चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे. तो लं्ब बृत्ती बेलन, किसी आयत को उसके भुजा के परिता घुमाने से बने थोस को लंब बृत्ती बेलन करते हैं. जैसे यह मान लिए किया दूस्तों? कोई आयत है. इस भुजा के परता इसको हम लोग क्या माल लिया A, B, C, D को यायत है A और C को हम लोग क्या करिये फिक्स कर लिये अब A, C को फिक्स कर लिये A, C के परता हम लोग क्या करेंगे इसको घुमाएंगे तो क्या होगा कुछ इस प्रकार की आकृति अपने को मिलेगे इसी को हम लोग क्या बोलते हैं लंब बृत्ती बेलन तो वही चीज बोला गया तो लंब बृत्ती बेलन का हमें क्या याद रखना है प्रिष्टी छेत्रफल इसको जितने फार्मूले दिये गए दोस्तों इन सारे फार्मूलों को आप लोग अगर याद कर लोगे तो इन से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन एकजाम में पूछा जायेगा तो आप लोग आसानी से कर लोगे तो सबसे पहले जो हमें याद रखना बेलन का वक्रप्रिष्ट का छेत्रफल तो बेलन के वक्रप्रिष्ट के छेत्रफल क्या होता तो पाई यार इन्टू याज यानि अगर हम लोग बात करें ये बेलन हो गया ठीक, बेलन को अगर इसको हम लोग खोल दें ठीक, तो पूरी तरीके से खोल देंगे तो ये क्या हो जाएगे, एक सरकुलर है, तो 2 PiR याद कर लिए ठीक, ये प्रिष्ठ हो गया, ठीक, जो दिख रहे है ये क्या हो गया, 2 PiR into H ठीक, तो ये क्या हो गया, बेलन के वक्रपिष्ठ का छोतरफल अब बेलन के संपूर प्रिष्ट का छेत्र फल अगर हम लोग बात करें तो जो वक्र प्रिष्ट होता हो वक्र प्रिष्ट क्या होता है पाई रियाच अगर ये बेलन है ठीक तो ये जो हो गया राउंड में होता जैसे पेन हो गया पेन का उपरी सिरा और निचली सिरा आम लोग छोड़ दिये जो उसके बाद जो भी एरिया अपने को दिख रहा हो क्या तो वक्रपिस्थ होता हो तो वही होता वक्रपिस्थ 2 pi r into h तो वही चीज आप संपूर पिस्थम लोग निकालने माले हैं तो यानि उपर वाले पाट को भी कंसीडर करेंगे नीचे वाले पाट को भी कंसीडर करेंगे माल लो imagine कर लो यानि कि कलपना कर लो अपने पास क्या एक pipe है तो pipe कायसे होता है? गोल circular होता है ठीक बेलन जैसा या cylinder माल लो तो cylinder का जो ये वाला पाट दिखते हैं यह सब पार्ट दिखते हैं यह सब पार्ट यानि यह वाला पार्ट अभी हम छोड़ दे रहे हैं उपर और नीचे वाला पार्ट छोड़ दे रहे हैं तो जो पार्ट बच रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं वक्र पिष्ट बोलते हैं जब उपर और नीचे वाले पाइट यह दोनों क्या तो यह सर्कुलर होते हैं और सर्कुलर का छेत्रफल क्या होता पाई आर स्क्वार तो पाई आर स्क्वार पाई आर स्क्वार क्या हो जाता टू पाई आर स्क्वार तो इसलिए यहाँ पर 2 pi r square लिखा गया दोस्तों तो संपूर प्रिष्ट जो होता 2 pi r h plus 2 pi r square तो यहाँ से 2 pi r common हो गया तो bracket में क्या बचता r plus h तो हमें दो चीज यह बेलन का वक्र प्रिष्ट पूछा जाया तो याद रख लो 2 pi r into h संपूर प्रिष्ट क्या होता है 2 pi r bracket में r plus h अगर बेलन का आयतन पूछा जाये तो क्या होता pi r square into h तो बेलन में हमें क्या याद रखना तीन चीज याद रखना दोस्तों तो तीन चीज मैं फिर से आपको बता रहा हूं बहुत आसान है अगर वक्र प्रिष्ट सबसे पहले हम लोग वक्र प्रिष्ट की बात करते हैं तो वक्र प्रिष्ट क्या हो जाएगा 2 pi r into h अब हम लोग बात करते हैं संपूर प्रिष्ट की संपूर प्रिष्ट क्या हो जाएगा दोस्तों 2 pi r y तो होगा ही होगा प्लस 2 प्लस 2 पाई आर स्क्वाइड ऐसे याद रख लो उसके बाद आयतन क्या होता है एरिया में हम लोग क्या करेंगे हाइट का गुड़ा कर देंगे तो यह अपने को क्या मिल जाएगा आयतन मिल जाएगी यही तीन चीज याद रखना तीन चीज याद रख लोगे अगर लंब पृत्ती बेलन होगा तो उससे रिलेटेट कोई भी क्वेस्टिन पूछा जाएगा तो आसानी से सॉल्व कर लोगे जैसे यहाँ पे पूछा गया एक बेलन की उचाई क्या है 14 सेंटीमेटर तरथा 37 सेंटीमेटर है तो इस बेलन का वकप्रिष्ट संपोर्प्रिष्ट तथा आयतन ग्याद कीजिए अगर हम लोग वकप्रिष्ट की बात कर तो सबसे पहले अगर कोई भी नियुमेरिकल आता है दोस्तों तो हम लोग कैसे सॉल्व करते है नियुमेरिकल देख के बिलकुल घबडाया नहीं जाता सबसे पहले जो दिया गया उसको हम लोग आसानी से पढ़ते है या इसे दिया गया एक बेलन की उचाई उचाई मतलब क्या हो गया है एच एच कितना दिया गया है 14 सेंटीमेटर तिरिज्जा मतलब आर आर कितना दिया गया है 7 सेंटीमेटर ठीक तो हमसे पूछा वक्रपिष्ट संपोरपिष्ट तथा है जो चीज दिया गया उसको लिख लो सबसे पहले अब हम लोग क्या करते है वक्रपिष्ट का फार्मूला देखेंगे क्या होता है तो वाक्रफिष्ट का जो फार्मूला होता है दोस्तों क्या होता है तू पाई आर इंटू एच यही तो होता अगर उपर यहाँ पर मैं आपको फार्मूला दिखाऊं तो क्या होता है तू पाई आर इंटू एच यहीत होता तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे मान दग देंगे इसी प्रकार संपूर प्रिष्ट भी हम लोग निकाल सकते हैं संपूर प्रिष्ट संपूर प्रिष्ट क्या होता है 2 πाई आर एच इंटू 2 πाई आर एच प्लस 2 πाई आर स्क्वाईर ठीक यह क्या होता है संपूर प्रिष्ट होता है इसमें हम लोग क्या करेंगे वैलू रख देंगे तो निकाल लेंगे आसानी से मान इसी प्रकार आयतन निकाल लेंगे तो आयतन क्या होता है आयतन होता है पाई आर स्क्वाइर एच तो इसमें भी मान रख देंगे 22 बटे 7 कर देंगे आर कमान हो गया 7 गुड़े 7 यानि के स्क्वाइर है एच कमान क्या हो गया 14 इसको भी हम लोग क्या करेंगे solve कर लेंगे इस तरीके से कोई भी question पूछा जाएगा तो हम लोग आसानी से कर लेंगे दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं लंब बृत्तिय संकु की अगला जो है अपना लंब बृत्तिय संकु तो लंब बृत्तिय संकु का definition देख लो संकोर त्रिभुज को यदि संकोर बनाने वाली उसकी एक भुजा के परिता घुमाया जाए तो इसके द्वारा निर्मित ठोस को लंब बृत्ति संगुकाते यानि कि मालिय कोई क्या है संकोड त्रिभुजा है तो अगर इस भुजा के परिता यानि कि ये भुजा मालिय A, B, C अगर भुजा A, B के परिता इस त्रिभुज को क्या किया जाए अगर घुमाया जाए तो किस प्रकार की आकृति मिलेगे कुछ इस प्रकार की अकृति अपने को मिलेगी तो ये मालिय जो समकोड त्रिभुज यानि कि जो लंब भुजा इसकी जो हाइट है वो कितना एच और उसके बाद जब इसके परिता घुमाएंगे ये वाली जो भुजा होगा ये क्या होगा आर होगा यानि कि ये क्या होगा आर होगा अब अगर हमें ये वाली भुजा निकालनी हो इसको हम लोग क्या बोलते हैं तीरियक तीरियक रेखा बोलते हैं तो ये क्या होगा समकोड त्रिभुज हो गया दोस्तों तो समकोड त्रिबूज में हम लोग पाइथागोरस थियूरम लगाते हैं जो क्या होता है पाइथागोरस थियूरम की बात करूँ तो कड का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर तो कड क्या है इसमें L का स्क्वायर और लंब क्या है H का स्क्वाइर और आधार क्या है R का स्क्वाइर तो L बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट H स्क्वाइर प्लेस R स्क्वाइर तो वही है L का मान अगर हमें निकलना है H स्क्वाइर प्लेस R स्क्वाइर होता तो लंब बृत्ती बेलन का अयतन क्या होता है तुल ना करके पढ़ना तो याद हो जाएगा दूस्तों लंब बृत्ती के अगर बात करूं लंब बृत्ती है बेलन का आयतन क्या होता है पाई आरी स्क्वाइर एच तो संकु का क्या होता है एक बटे तीन पाई आरी स्क्वाइर बस ठीक तो ये दोनों अब लंब बृत्ती संकु का संपूर प्रिष्ट तो सबसे पहले अगर हम लोग उसमें हम लोग क्या बेलन का वक्रप्िस्ट और शम्पूर पृष्ट पड़े थे इसमें क्या होगा पार्स पृष्ट को हम लोग वक्रप्िस्ट भी बोल सकते दोस्तों ठीक टेंसल लेने वाली बाze नहीं है तो संकु का जो पार्स प्रिष्ट होता हो पाई आरियल होता है वो बेलन का क्या होता था तू पाई आर एच ठी यहाँ पर क्या हो गया पाई आरियल हो गया संकु का संपूर प्रिष्ट आगे दिया गया संकु का संपूर प्रिष्ट क्या होता है पाई आरियल प्लस पाई आर स्क्वार और बेलन का क्या होता था तू पाई आर एच प्लस तू पाई आर स्क्वार है तो ऐसे तुलना करके याद कर सकते हैं अब लंब बृत्ती संकु के आधार की 33.5 cm है तथा उचाई 12 cm है तो संकु का आयतन याद कीजिए दोस्तों मैं आपको बताया इस चैप्टर में अगर आपको फार्मूला याद है तो कोई भी question चुटकियों से कर लोगें तो हम लोग इस question को करते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे given क्या है तो given क्या है संगु के आधार की तरिज्जा यानि कि R का मान क्या है 3.5 cm है और H का मान कितना है 12 cm है तो हमें आयतन पूछा है यानि कि V पूछा गया है तो B का मान क्या हो जाएगा 1 बटे 3 पाई R स्क्वायर H तो B बराबर 1 बटे 3 पाई का मान होता 22 बटे 7 आर का मान हो जाएगा 3.5 को मैं लिख सक्ता हूँ 35 बटे 10 यानि कि 35 बटे 10 गुडे 35 बटे 10 इंटू H का मान कितना है दोस्तों 12 है इसी को सॉल्व कर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में आजाएगा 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 आप लोग सॉल्व कर लेजिएगा दोस्तों अब हम लोग नेश्ट यूनिट के तरफ चलते हैं नेश्ट यूनिट है समलंब का छेत्रफल समलंब का छेतरफल हम लोग निकालेंगे दोस्तों किस तरीके से निकालते हैं समलंब का छेतरफल ये भी बहुत आसान है बस सबसे पहले तो हम लोग समलंब को कैसे बनाते ये देख लेते ये क्या लिखा है दोस्तों समलंब का छेतरफल अगर नहीं दिख रहा आसानी से तो मैं पढ़के बता दे रहा हूं ये लिखा गए समलंब का छेतरफल तो समलंब का छेतरफल क्या होता है सबसे पहले समलंब चतुरभुज जानलो किस तरीके से बनता है समलंब चतुर भुज में दो भुजा क्या होती है समानतर होती है जो सम्मुख भुजाएं होती है समलंब चतुर भुज की यानि कि ये दो भुजा क्या हो जाएगी समानतर हो जाएगी तो समलंब चतुर भुज का केवल छेतर फल याद रखना बहुत आसान है दोस्तों तो अगर छेतर फल निकालना है समलम चतुर भुज का तो याद रखना एक बटे दो याद रख लेना और ये जो समांतर भुजा है समांतर भुजा पाली क्या है B1 है और दूसरी क्या है B2 है इनको क्या करते हैं जोड देते हैं B1 प्लस B2 और उसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर हमें क्या मिलना है उचाई मिलना है उचाई कितना H इसका हम लोग क्या करते हैं मल्टिप्लाई करा देते हैं तो यही क्या मिलता छेत्र फर मिलता तो समलंब चतुर भुज इस तरीके से बनता है दोस्तों इसमें क्या होता एक बटे दो समानतर भुजाओं का योग तो समानतर भुजाओं का योग B1 प्लेस B2 और यह जो हाइट मिलना यह है तो इनका हम लोग क्या करते हैं गुड़ा कर देते हैं अब हम लोग बात करते हैं इक्याई चौधा के, हम लोग 14 यूनिट डिसकस कर लिए दोस्तों, आपको पता भी नहीं चला होगा कितने आसानी से हम लोग सभी यूनिट को डिसकस करते हुए चलना है, इक्याई चौधा में देखें, तो क्या होता है, एक सरकल अगर हम लोग द तो तरिज्जा क्या है oc अब तृभ्ध में सब ही क्या होती है जितने भी त्रिज्जा होती है और क्या होती है आपस में बरावर होता है तो oc क्या हो जाए , त्रिज्जा हो गया ? कर ना गुज रहे, व्रित्ट के किन ही दो बिंदू, यानि कि जो बृत्त की परेधि आए, बृत्त के परेधि प्या हम लोग कोईRO बिंदू ले लिये, उस बिंदूकों मिलाने वाली जो रेखा होती उसकों लोग क्या बोलते हैं, जीवा बोलते बस इसमें condition ही होती को बृत के केंद से होके न गुज़रे तो बृत के लिए कुछ महत्वपूर सूत्र है वो याद रखेगा तो जो त्रिज्या होता दोस्तों क्या होता ब्यास का हमेशा क्या होता आधा होता, देखो यह क्या होगा अगर इसको यहाँ से पूरा मिला दिये ते यह R, और यह R तो यानि कि जो ब्यास है 2R से मिल के बन दा है, न है यानि कि अगर हम लोग ब्यास की बात करों तो ब्यास को इधर ही रखे और यह क्या हो जाएगा दो इंटू त्रिज्जा हो जाएगा ठीक परित बराबर क्या होता है 2 pi r ठीक और छेत्र फल क्या होता है pi r square या pi by 4 d square तो यह सब को याद रहता pi r square सब को याद रहता है यह अगर pi r square याद है तो यह वाला आटोमैटिक निकल जाता है कैसे निकलता है यहाँ पर बता देता हूँ आपको जैसे यह pi r square है दोस्तों तो हमें पता r बराबर क्या होता है 30 और 30 और 20 में relation क्या होता है d by 2 का यानी pi into d by 2 का square तो pi into d की d square और 2 का square क्या होता चार तो वही चीज लिखाओ, pi by 4, d की पावर, d square, ठी, और परिद और ब्यास में जो relation होता हो, क्या होता, pi होता, तो important है, इसे याद रखना, परिद और ब्यास का जो relation होता, pi, तो ब्रित में हमें जो याद रखना है, दोस्तों, मैं यहाँ पर एक बाद, सबसे पहले, छेत्रफल याद रखना, छेत्रफल क्या होता, pi, r, square, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, या pi by 4, d square, दूसरा हमें क्या याद रखना, perimeter, जिसको हम लोग परिद बोलते हो, क्या होता, 2 pi, r होता है, उसके बाद हमें याद रखना है, जो ब्यास बराबर होता है, वो क्या होता है, दो गुड़े, त्रिज्या का, और जो pi होता हो, क्या होता है, यानि कि परिद का जो मान होता, pi का मान होता हो, क्या होता है, 22 बटे 7, ये भी याद रखना है, करते हैं next unit की next unit में हम लोग 15 16 17 18 सब को discuss करेंगे दोस्तों तो ये भी बहुत आसान है बस आपको देखते चलना है तो सबसे पहले ही सिकाई में यानि कि क्या ही 15 16 17 18 में हम लोग क्या discuss करने वाले हैं दोस्तों चतुर भुज के बारे में तो चतुर भुज क्या होता है जो चार भुजाओं से घिरी आकरती होती हो क्या होता चतुर भुज होता जैसे यानि कि चार बिंदू ले लिए A, B और C ले लिए और D ले लिए अगर इनको हम लोग आपस में क्या करें connect कर दें तो ये क्या हो गया चतुर भुज हो गया तो वही दिया गया चतुर भुज का चार भुजाओं से घिरी आक्रिती को हम लोग क्या करते हैं चतुर भुज करते हैं और चतुर भुज के चारा चारो अंता कोणों का योगफल क्या होता है तो यहाँ पर हम लोग एक चतुर भुज बनाये हैं दोस्तों A, B, C और D तो यहाँ पर कुछ पॉइंट होते हैं उस पॉइंट को हम लोग देख लेते हैं तो यह जो पॉइंट है A पॉइंट हो गया, B पॉइंट हो गया, C पॉइंट हो गया, D पॉइंट हो गया इसकों लोग क्या बोलते हैं सीर्स बोलते हैं दोस्तों यानि अगर पूछा जा A के सम्मुक सीर्स क्या उनसा होगा तो A के सम्मुक सीर्स सीस होगा B के सम्मुक काउनसा सीर्स होगा B के सम्मुक सीर्स D होगा अगर हमसे पूछी जाए सनलगन भुजाएं अगा ही चीष दिया गया, चतुल भुज के सीर्स की बात करूं, तो चतुल भुज का सीर्स अ, बी, सी तथा डी है, संलगन भुजाओं की बात करूं, तो संलगन भुजा क्या है? AB और AD है यानि कि ये वाली भुजा और ये वाली भुजा AB और BC है यानि कि B सीर्स से जो connect भुजा है AB और BC इसी प्रकार चार सनलगन भुजाय होती है अगर विकड की बात करूँ तो जो क्या होते हैं सम्मुक सीर्स को मिलाने वाली रेखा होती उसको हम लोग क्या बोलते हैं विकड बोलते हैं तौक इसी चतुर भुज में दो विकड हो सकते हैं विकड AC है और विकड BD है सुरी दोस्तों अन्ता कोड की बात करूँ तो अन्ता कोड और बाय गोड तो इसको मैं डाइग्राम से आपको सम्झाता हूँ अन्ता कोड तो आप लोग सभी लोग जानते हो जो ये वाले कोड अपने को मिल रहे हैं ये क्या है अन्ता कोड है ये सभी क्या है अन्ता कोड है बाय कोड क्या होते हैं अगर हम लोग देखें तो ये इसके क्या है सीरसा भिमो कोड जिसको हम लोग अपोजित अंगल बोलते है तो ये बाय कोड नहीं है दोस्तों स्वारी दोस्तों तो बाय कोड इसमें यहां पर दिखो हम लोग दिखाये हैं तो इसको मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा ये वाला जो कोड है यानि की कोड जे सी एच कोड जे सी एच जो बीच में होता दोस्तों वही कोड को प्रदर्शित करता तो जे सी यज क्या है बायकोड है तो किसी चतुरगुज में चार बायकोड बन सकते चार अंता कोड चार बायकोड तो एक बायकोड ये हो गया एक बायकोड ये भी होगा दोस्तों ये होगा बाहे कोड और ये होगा बाहे कोड लेकिन ये बाहे कोड नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि ये इसके क्या है सम्मूख है दोस्तों यानि कि सिरसा भिमूख कोड हो जाएगा थी तो बाहे कोड भी समझ गया और अंता कोड भी समझ गया अब हम लोग बात करेंग समलंब चतुर भूज, समलंब चतुर भूज क्या होता है दूस्तों, समलंब चतुर भूज, ऐसे चतुर भूज जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक यूग में क्या हो, समांतर हो, ऐसे चतुर भूज को हम लोग क्या बोलते हैं, समलंब चतुर भूज, यानि कि चतुर भूज हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं समलम चतुर भुज बोलते हैं तो समलम चतुर भुज जान गया हो दोस्तों अब हम लोग देखते हैं अगला चतुर भुज क्या है अगला है समांतर चतुर भुज सम्लम्ब चतुर्भुज पता जल गया दोस्तों जिनके आमने सामनी की भुजाय क्या हो सम्मुग भुजाय क्या हो बराबर हो तो उनको अम लोग क्या बोलता है सम्लम्ब समांतर में क्या होता समांतर चतुर भुज में सम्मुग भुजाओं के दोनों यूग में समांतर होता है समलंब में एक यूग में समांतर होता दूसरों समलंब को हम लोग कुछ इस तरीके से बनाते हैं यहाँ पे बना देता हूँ यानि कि एक भुजा ये हो गया, दूसरी भुजा ये हो गया, इसको हम लोग आपस में ऐसे connect कर देतें, ये जो आकरती मिल लई हो, क्या मिल लई हो, सम्लम्ब की, यानि कि ये भुजा, सम्लम्ब चतुर भुज में सम्मुब भुजाओं का एक युग में समानतर होता, लेकि सम इंको हम लोग क्या बोलते हैं समानतर चतुर भूज बोलते हैं अगला है आयत आयत के बारे में सभी लोग जानते हो आयत क्या होता आयत एक समानतर चतुर भूज ही है जिसके सभी कोड क्या होते हैं समान होते हैं आयत के सभी कोड क्या होते हैं नब्वे अंस के होते हैं और आ प्रतेक कोड़ के होगे प्रतेक अंताकोड क्या होते हैं नब्वे नब्वे अंस के होते हैं अब आया बाद सम चतुर भूझ सम चतुर्भुज एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसकी सभी भुजाएं क्या होती हैं समान होती है यानि कि AD बराबर AB बराबर BC बराबर CD यानि कि सभी भुजाएं क्या होती हैं बराबर होती है सम चतुर्भुज में अब दोस्तों अगला है वर्ग, ऐसे चतुर भुज को वर्ग कहते हैं, जिसका प्रत्य कोड क्या होता है, नब्बे अंस का होता है, तथा सभी भुजाएं बराबर होती हैं, वर्ग सभी लोग जानते हैं, वर्ग के भी प्रत्य कोड क्या होते हैं, नब्बे अंस के होते हैं, अब उम लोग आगे बात करते हैं कुछ महत्वूर तत्थ हैं इस तत्थ को हमें क्या करना याद रखना है दोस्तों तो पहला तत्थ क्या है समांतर चतुरभुच के सम्मूख कोड क्या होते हैं समान होते हैं अगला क्या है दूसरा अगर दूसरे तत्थ की बात करूँ समांतर चतुर्भुच के बिकड एक दूसरे को समद्धिभाजित करते हैं तत्थ याद रखना दोस्तों काफे इंपोर्टेट होता पाला तत्थ क्या है समांतर चतुर्भुच के सम्मुख कोड क्या होते हैं समान होते हैं स्वारी दोस्तों अगला है समानतर चतुर्भुज के बिकड़ एक दूसरे को सम्दिभाजित करते हैं आयत के बिकड़ समान होते हैं तथा एक दूसरे को सम्दिभाजित करते हैं सम्चतुर्भुज के बिकड़ परस पर सम्कोड पर सम्दिभाजित करते हैं वर्ग के बिकड़ समान होते हैं तथा एक दूसरे को सम्कोड पर सम्दिभाजित करते हैं देखो वर्ग और सम्चतुर्भुज इनके जो बिकड़ होते हैं दोस्तों क्या होते हैं समान होते तथा ये क्या करते हैं एक दूसरे को समकोड पर सम्दिभाजित करते हैं और आयत के जो विकड होते हैं एक दूसरे को सम्दिभाजित करते हैं ठीक लेकिन समान नहीं होते हैं आयत के विकड समान होते तथा एक दूसरे को सम्दिभाजित करते तो सब के बिखड क्या है समान होते लेकिन आयत के बिखड क्या करते 90 अंस पर सम्दिभाजित नहीं करते ये याद रखना आयत में हमें क्या बिखड तो समान होंगे और एक दूसरे को सम्दिभाजित भी करेंगे लेकिन नबबे अंस पर सम्दुभाजित नहीं करते हैं उसी प्रकार समांतर चतुर्भुज के भिकर एक दूसरे को सम्दुभाजित करते हैं ठीक है लेकिन समान नहीं होते हैं ये फैक्ट याद रखना दोस्तों अगला क्या है चक्री ये चतुर्भुज यादि किसी चतुरभूज के चारो सीर्ष, एक ही बृत्ट पर हो तो वह चतुरभूज क्या कलाता है चक्री चतुरभूज यानि कि बृत्थ हो गया बृत्थ पे चार बिन्दों है A है B है C है और D है इनको आपस में connect कर दीते हैं क्या बन गया चक्री चतुरभूज और चक्री चतुर्भूज के जो सम्मुक कोड होते हैं आगे बात करते हैं इक्याई 19-20 यानि कि अब हम लोग बात करने वाले 19-20 की यानि कि अभी तक हम लोग दोस्तों 18 यूनिट को कबर कर चुके हैं और 18 यूनिट में जितने भी कांसेट हैं उन कांसेट को हम लोग बहुत आसानी से समझें कुछ है नहीं दोस्तों बस हमें क्या करना कांसेट को समझना और कुछ चीज़े माइंड में क्या करना होता गड़ित में याद रखना होता तो आसानी से विजबल होगा ऐसे समी करड़ जिसमें क्या हो दो घात दिखें उसको हम लोग क्या बोलेंगे दूई घात समी करड़ बोलेंगे अगर हम लोग दूई घात समी करड़ की बात करो तो ऐसा बहुपद जिसमें चर राज सिका उच्चितम घातांग की क्या हो दो यानि कि उच्चितम घातांग की क्या हो दो हो तो दूई घात क्या कालाता है बहुपद कालाता है एक मिनेट रुखिये दोस्तों मैं पानी पी लेता हूँ तो दुई घात समी करण अगर हम लोग दुई घात बहुपद समझ लिए तो दुई घात अगर समी करण के बात करूँ यदि PX क्या है एक दुई घात बहुपद है तो PX बराबर 0 क्या हो जाएगा दुई घात समी करण हो जाएगा तो याद रखना दोस्तों, तो एक हत का जो कैसे याद रखना माल लिया, x square plus 2x plus 5, अगर ये है तो ये क्या हो गया, ये तो px है अभी, ये क्या है, px है, अगर इसको हम लोग क्या कि ये 0 के बराबर कर देते तो ये क्या बन जाता है, समी करण बन जाता, तो वही चीज यहां पर दिया गया, ऐसा बहुपद जिसमें चर राज का उच्चितम घातांग 2 हो, तो उसको हम लोग दुई घात बहुपद बहुपद बोलते हैं, जब दुई घात बहुपद को हम लोग क्या करते हैं, 0 के बराबर कर देते तो दुई घात बहुपद क्या बन जाता है, पर दिया गया है कुछ example दिये गा है जिसको हम लोग solve कर देते हैं दिया गया निम्न समी करणों को हल कीजिए तो पहला है यक्स square 16 तो यक्स square 16 तो यह square उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 16 की power एक बटे 2 हो जाएगा तो इसको solve करते हैं और ऐसे भी देख सकते हैं कि जैसे यहाँ पर यक्स square 16 तो यह इधर गया क्या हो जाएगा यक्स अंडर रूट 16 हो गया अब यक्स का मान plus-minus हो सकता plus-minus 4 ठीक या तो plus होगा या तो minus 4 होगा ठीक दोनों सक्टिशन यानिकी यक्स के 2 answer हो सकते या तो plus-4 हो सकता या minus 4 इसी प्रकार यक्स minus 25 बड़ावर 0 है तो क्या हो जाएगा x square बड़ाबर 25 x बड़ाबर क्या हो जाएगा under root 25 x बड़ाबर क्या हो जाएगा plus minus 5 ये क्या हो गया answer हो गया अगला क्या है उदारण दिया गया एक वर्ग का छेत्रफल 64 cm square है तो वर्ग की भुजा ग्याद कीजिए इसको भी हम लोग देख लेते हैं वर्ग का छेत्रफल हमें पता है वर्ग का यानि वर्ग के छेत्रफल की बात करूं तो होता है भुजा square अ का मान क्या है 64 बड़ाबर भुजा square भुजा को मैं अ मान लिया तो ए का square ए का मान एक क्या हो जाएगा under root 64 ठीक एक अमान क्या हो जाएगा प्लस माइनस 8 जबकि हमें पता लंबाई क्या होता हमेशा प्लस में होता तो इसलिए अंसर क्या होगा प्लस 8 यानि एक अमान क्या हो जाएगा 8 cm तो ऐसे question पूछे जाएंगे दोस्तों अगर formula पता है तो हम लोग question को आसानी से solve कर लेंगे अगला एक example और दिया गया समी करड 3x square प्लस 10x प्लस 8 इक्वल टू 0 को भी हल कीजिए यहाँ पर इसको solve करते हैं यहाँ पर एक समी करड दिया गया दोस्तों 3x square प्लस 10x प्लस 8 बराबर 0 इस समी करड को हल करना इस समी करड को हल करने का जो तरीका है दोस्तों याद रखो यह जो last वाला अंख है और जो यह पहले है इनको हम लोग आपस में क्या करते है गुड़ा कराते है तो गुड़ा कराए 8 और 3 का गुड़ा कराएंगे दोस्तों क्या आ जाएगा 24 आ जाएगा ठीक तो अब 24 को हम लोग क्या करते हैं 2 पाइट में तोड़ते हैं गुड़ा करे तो क्या आए 24 आए गुड़ा करे तो 24 आए और जोड़े तो क्या आए 10 आए इस प्रकार जोड़ेंगे तो अगर हम लोग 24 को 2 पाइट में तोड़े 12 गुड़े 2 कर सकते हैं तो बारा गुड़े 2 करेंगे तो 24 आ गया और 12 प्लस सॉरी हाँ 12 गुड़े 2 कर सकते हैं दोस्तों तो 12 में से 2 निकालेंगे तो क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा तो ऐसे करके भी देख सकते हैं और कोई दूसरा अपसन है जोड़ने पे 10 आए और गुड़ा करने पे भी 24 आए तो ये वाला तो नहीं होगा दोस्तों क्योंकि माइनेस करना पड़ रहा अगर हम लोग 24 को 6 गुड़े 4 में तोड़ें तो ये क्या हो गया 6 चाओ 24 और 6 प्लस 4 करेंगे तो 10 भी मिल जाएगा यानि कि यहां से काम बन जाएगा अपना यानि कि 3 अक्स स्क्वाइट 10 यक्स को हम लोग तोड़ सकते हैं 6 अक्स प्लस 4 अक्स प्लस 8 बराबर 0 तो इस क्वेश्चन को कैसे साल्व करेंगे दोस्तों इस वाले संख्या यानि कि लाष्ट वाला जो संख्या होता और पहली जो संख्या होती इनको गुड़ा करते हैं अब 24 को दो पाइट में तूड़ना होता, गुड़ा करने पे 24 आए और जोडने पे क्या है, 10 आए, तो 6 गुड़े 4 करेंगे, 24 आजाएगा, उच्छा है और 4 को जोडेंगे, 10 आजाएगा, तो वही चीज मैं किया, यहाँ पे 3x क्या हो जाएगा, कामन हो जाएगा, दोस्तों तो यहाँ बचेगा, x प्लस 2 और यहाँ से 4 कामन हो जाएगा, तो यहाँ पर x प्लस 2 बराबर 0, यानि कि 3x प्लस 4 एक ब्रैकेट में हो गया, दूसरे bracket में हो गया एक्स प्लस 2 बराबर 0 तो सबसे पहले हम लोग 3 x प्लस 4 बराबर 0 करते हैं तो अगर इसको करते हैं तो x का मान क्या आ गया x का आ गया मान माइनस 4 बटे 3 अब हम लोग करते हैं x प्लस 2 बराबर 0 तो x का मान आ गया माइनस 2 तो यानि कि X का मान क्या आ गया माइनस 2 और माइनस 4 बटे 3 अब अगला है दो अज्यात रासिवाले रेखी समीकरड यानि कि युगपत समीकरड तो युगपत समीकरड क्या होते हैं दोस्तों यानि कि अगर हम लोग बात करें यानि कि X और जो Y है ये दोनों में क्या है अग्यात है तो ये दो अग्यात चे रहें तो इस प्रकार के जो समीकरड हमें मिलते हैं उनकों लोग क्या बोलते हैं युगपत समीकरड क्यों कर रहा है क्योंकि दो समीकरड के जोड़े हैं तो इसलिए इसको क्या करे हैं युगपत समीकरड बोल रहे हैं कोई लाजिक नहीं है दोस्तों बहुत जाद है क्योंकि दो equation दिये गया है दो equation को हम लोग साथ साथ दिखा हैं तो इसलिए इसको युपत समीकरण बोलते हैं अब हम लोग क्या करते हैं कुछ युपत समीकरण का एक्जामपल देख लेते हैं इसको थोड़ा सा जूम करते हैं दिया गया है पहला उदारण अगर हम लोग देखें यक्स प्लस 2y बराबर 7 और 2x प्लस y बराबर 5 इसको हमें क्या करना है सॉल्ब करना है दोस्तों इसको सॉल्ब करने के दो तरीके हो सकते हैं दोस्तों दोनों को हम लोग देख सकते हैं सबसे पहले अगर इसमें हम लोग क्या करें एक्वेशन नमबर 1 में अगर 2 का multiply करा दे तो यह क्या बन जाएगा 2x plus 4y बराबर 14 यह क्या बन गया equation number 3 अब equation 3 और 4 को हम लोग minus कर दें अगर equation 3 और 4 को minus कर लेते हैं 2x plus y बराबर 5 तो अगर हम लोग minus कर तो यहां क्या हो जाएगा plus है तो minus हो जाएगा plus है तो minus हो जाएगा यहां पर भी क्या हो जाएगा minus हो जाएगा अब यह क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा यहां पर क्या हो गया 3 y हो गया और यहां पर क्या हो गया 14-14 में 5 गया 9 तो y का मान क्या आ गया तीन आ गया अब ये तीन का मान हम लोग क्या करेंगे किसी equation number 1 में रख देते हैं y का मान तो क्या हो गया x plus 2 into 3 बराबर 7 तो क्या हो गया x plus 6 बराबर 7 तो x बराबर क्या हो गया 7 minus 6 equal to 1 आ गया यानि कि x का मान 1 आ गया y का मान क्या आ गया 3 आ गया एक तो ये तरीका हो गया दोस्तों दूसरा तरीका क्या होता है सबसे आसान होता हम तो यही मानते हैं तो हम लोग क्या करते हैं दूसरे तरीकों को भी यहाँ पर discuss करके आपको बता देता हूं दूसर तरीका देते, तो सबसे पहले समी करण एक से, समी करण एक से, समी करण एक से अगर हम लोग बात करें, तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, 7-2y, अब यक्स का मान हम लोग समी करण दो में रख देंगे, समी करण 2 में एक्स का मान रखने पर, तो हम लोग रख देते, 2 गुड़े एक्स की जगह पर रख दिये, 7-2y, प्लस y बराबर 5, तो यह होगे, 14-4y प्लस y बराबर 5, तो यह क्या हो जाएगा, minus 4y प्लस y, तो यह क्या होगे, minus 3y, 5-14, तो minus 3y बराबर क्या हो जाएगा, minus 9, तो y का मान कितना आ गया, 3 आ गया, अब यही 3 का मान हम लोग किसी equation में रख देंगे, तो अपने को answer मिल जाएगा, तो यह दो तरीका है solve करने का, युगपत समिकरड का solve कर दिये, अगला उदारर 3, एक आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई से 5 cm अधिक है, यदि आयत का परिमाप 40 cm है, तो उसकी लंबाई तथा चोड़ाई गयाद कीजिए, युपत समिकरड से इसको भी गयाद कर सकते हैं दोस्तों, चलो गयाद करते हैं इसको युपत समिकरड से, तो माल लेता लंबाई कितना है, लंबाई कितना हो गया, यक्स, और चोड़ाई कितना हो गया, वाई हो गया, तीक, आब हम लोग क्या करेंगे, question को पढ़ेंगे और जो question बोड़ा उसी के अनुशार हम लोग solve करते चले जाएंगे तो दिया गया एक आयत की लंबाई उसकी चौडाई से 5 cm अधिक है यानि कि लंबाई क्या है लंबाई को हम लोग यक्स लिख लिए और बराबर y यह कब y के बराबर होगा यहां से पढ़ना जो लंबाई है उसकी चौडाई से क्या है 5 cm अधिक है चौडाई से 5 cm अधिक है तो यानि कि अगर हम लोग क्या करें चोड़ाई में 5 जोड़ दे तो लंबाई के बराबर हो जाएगा तो चोड़ाई में 5 जोड़ दिये तो वही चीज हो गया ना जो लंबाई यानि की x का मान क्या है उसकी चोड़ाई से 5 cm अधिक है तो y प्लस 5 कर दिये अब क्या हो गया बराबर हो गया अब अगे दिया गे यह दि आयत का परिमाप 40 cm यह क्या हो गया equation number 1 अब आयत का परिमाप क्या होता है दो गुड़े लंबाई दो गुड़े लंबाई प्लस चोड़ाई तो लंबाई यक्स हो गया चोड़ाई क्या हो गया वाई हो गया बराबर 40 यह equation 2 हो गया 2 equation मिल गया तो 2 equation 2 unknown हम लोग आसानी से solve कर लेंगे यह x का मान हम लोग इस equation में रख देते हैं तो 2 गुड़े x की जगा पे हम लोग y plus 5 plus y equal to 40 तो यह क्या हो जाएगा 2 2y plus 5 बराबर 40 अब 2 से हम लोग 40 को कार देंगे यानि कि 2y plus 5 बराबर क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा और 2y 20 में से 5 गये तो 15 आ जाएगा और y का मान कितना आ गया 15 बटे 2 यानि कि 7.5 यह क्या हो गया y का मान y का मान कितना हो गया दोस्तों 7.5 सेंटीमेटर ठीक तो yaks कमान क्या हो जाएगा yaks कमान हो जाएगा 12.5 यहाँ पर हम लोग क्या करेंगा y की जगह पर 7.5 रख देंगे और 5 7.5 बारा हो तक 12.5 यानि कि क्या हो जाएगा yaks कमान 12.5 सेंटीमेटर तो यह क्या आ गया दोस्तों आंसर तो यह आपको मैं 20 यूनिट कबर कराया हूं इस वीडियो में तो यह संपूर वीडियो है तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा कमेंट बाक्स में लिखिएगा कि हमें यहाँ पर इस टॉपिक में यह पॉइंट नहीं समझ में आ रहा तो मैं आप लोगों को क्या करूँगा दुबारा डिसकस करने की कोशिस करूँगा तो धन्यवाद दोस्तों आप लोग ध्यान से पढ़िए मस्त रहिए और आबाद रहिए और मेरा कोशिस यही है कि आप लोगों का मैत में बैक न लगे ठीक तो आप लोग पढ़ाई करते रहिए धन्यवाद दोस्तों